Hare Krishna. Ullas 2024 हमारी आराध्य श्रीमती राधा रानी सरकार का ये भव्य और पवित्र आंगन और इस आंगन में उपस्थित आज के हमारे मुख्य अतिथि मेजर जनरल विनय कोचर जी, उनकी धर्मपत्नी, हमारे आज के कार्यक्रम के guest of honour Shri Ajay Garg, madam Anju Garg, जो आपके ब्लॉक की एजुकेशन ऑफिसर भी हैं, हमारी special guest madam Shashidhar ji, ये धर्मपत्नी हैं आपके स्कूल की पूर्व vice chairman mister K N Dhar की, प्रिंसिपल मैडम, हमारे न्यूली अपॉइंटेड प्रिंसिपल साहब, कोऑर्डिनेटर मैम, अनेक स्कूलों से आए स्कूलों के संचालक, स्कूलों के चेयरमैन व उनके प्रिंसिपल, उपस्थित सभी पेरेंट्स व मेरे जिगर के टुकड़े प्यारे प्यारे बच्चों, एजुकेशन के क्षेत्र में मुझे लगभग 25 वर्षों का समय हो गया है। आज से ठीक 25 वर्ष पूर्व 1999 में आपके शहर में एक इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना करने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। आज इस स्कूल को बने जहां 10 वर्ष पूरे हो गए हैं, वहां हमारे कॉलेज को बने भी आज लगभग 25 वर्ष पूरे हो चुके हैं। समय की गति किसी को समझ नहीं आती। सच कहूँ तो ये 25 वर्ष कैसे बीत गए मुझे मालूम ही नहीं। यदि इन 10 वर्षों का सफ़र कैसे तय किया ये मुझे पता ही नहीं, पता ही नहीं चला कब सुबह हुई, कब शाम हुई, ज़िंदगी नहीं हुई, तमाम हुई।
बड़े खट्टे मीठे अनुभव इन 25 वर्षों में मेरे जीवन के रहे और विगत 10 वर्षों में तो ख़ास तौर पर एजुकेशन इंडस्ट्री ने, आज तो ये इंडस्ट्री का रूप धारण कर चुकी है, पता नहीं मेरा कहना ये ठीक है या नहीं है, अनेक प्रकार की त्रासदियाँ पिछले 10 वर्षों में देखने को मिली। हरियाणा में एक अनवांटेड आरक्षण आंदोलन हुआ, जिसकी चपेट में यहाँ के बिजनेस और ख़ास तौर पर यहाँ के स्कूल कॉलेज बहुत बुरे दौर से गुजरे। उसके बाद नोटबंदी का एक सिलसिला शुरू हुआ, जिससे हमारे मिडिल क्लास भाइयों को बड़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ा। फिर कोविड वन, कोविड टू, कोविड थ्री, उसके बाद किसान आंदोलन। चलो ये जीवन है, चलता रहता है, लेकिन इसके बावजूद भी इतनी सारी विकट परिस्थितियां झेलने के बावजूद भी आप सभी लोगों के सहयोग से, सभी पेरेंट्स के सहयोग से, सभी बच्चों के सहयोग से और ख़ास तौर पर हमारे स्टाफ मेंबर्स ने, हमारे टीचर्स ने, हमारे जितने भी कार्यकर्ता हैं, जो धैर्य इस काल में दिखाया है वो वाकई सराहनीय है। उसकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है। आज की ये भव्य परिस्थिति, ये प्यारे प्यारे बच्चे, इनकी मैं मेहनत देखता हूँ, पिछले एक महीने से लगे हुए हैं, सारा स्टाफ इन्वॉल्व है, कितनी मेहनत करते हैं, कितने टैलेंटेड बच्चे हैं। सभी जिनको अवार्ड मिले हैं या अवार्ड नहीं मिले, सभी मेरे आशीष वचनों के हकदार हैं। सभी को मेरे आशीष वचन, सभी को मेरा आशीर्वाद, सभी स्टाफ मेंबर्स को जो दिन रात स्कूल को आगे बढ़ाने में अपना योगदान देते हैं, मैं हृदय की गहराइयों से उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। बोलना तो मैं बहुत कुछ चाहता हूँ, लेकिन समय की अपनी मर्यादा है, प्रोग्राम पहले ही थोड़ा सा लेट चल रहा है और मैं क्षमा चाहूँगा। हमारे बीच में शिक्षा के क्षेत्र के भीष्म पितामह गर्ग साहब बैठे हैं, रामविलास जी गर्ग, मैं उनका नाम लेना भूल गया था बीच में, उनसे मैं क्षमा चाहूँगा। हमारा बड़ा सौभाग्य है कि आज उनके मार्गदर्शन में, उनके आशीर्वाद से यह भव्य कार्यक्रम संपन्न हुआ।
आप सभी का एक बारी पुनः मैं अपने ओर से, श्री जी परिवार की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद कर, करता हूँ। और आने वाले इस फागुन मास की महोत्सव होली, उसके लिए भी आप सभी को मैं एडवांस में ही बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि रंगों का यह त्यौहार होली की तरह आपका जीवन भी रंग बिरंगा बना रहे। जय हिंद, जय भारत। अंत में एक बात आपसे और कहना चाहूँगा कि श्री जी परिवार आपने देखा ही होगा पिछले दस वर्षों में हमारे परिवार के दिल में आर्मी पर्सन्स के लिए, इन फौजी भाइयों के लिए बहुत सम्मान है। ये कोई कहने की बात नहीं है, ये आप लोग उसके गवाह हैं। शायद कोई ऐसा प्रोग्राम, हमारा एनुअल डे हो या कोई स्पोर्ट्स डे हो या कोई और प्रोग्राम हो, हमारी प्रायोरिटी ये रहती है कि हम इस मंच से या उसके अलावा भी वर्कशॉप के माध्यम से या किसी काउंसलिंग के माध्यम से हम भारत माता के इन सच्चे सपूतों को आपसे रूबरू कराएं, ताकि इनका जीवन देखकर हम और आप भी इनसे कुछ प्रेरणा ले सकें। देखिए, मैं कहा करता हूँ कि हम इनके लिए कुछ और तो कर सकें या नहीं कर सकें, लेकिन हम सभी का एक फ़र्ज़ यह ज़रूर बनता है कि कोई भी फौजी भाई कहीं भी मिले, ट्रेन में मिले, बस में मिले, रोड पे मिले, गाड़ी में मिले, एक मेरी आपसे ये विनती है, मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है कि एक सलूट इनको ज़रूर मार दिया करो। अरे भाई, हम हरियाणा वाले तो वैसे भी ठोकने के मामले में मशहूर हैं। अक्सर कहा जाता है भाई हरियाणा वाले तो ठोकने में मशहूर हैं। चलो और को ठोका ठाकी मत करो, लेकिन एक सलूट इनको ज़रूर ठोक दिया करो। मैं आप सभी पेरेंट्स की तरफ से, अपने स्टूडेंट्स की तरफ से, अपने स्टाफ मेंबर्स की तरफ से सर आपको एक सलूट अपनी तरफ से मैं करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।